नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो बात होगी वो होगी 1947 के One Rupee Coin की रियल वैल्यू क्या है। आज जानेंगे कि 1947 के कौन से सिक्के आपको अच्छी वैल्यू दे सकते हैं। आप में से काफी ज्यादा लोगों के पास ये सिक्के अवेलेबल है और आप जानना चाहते हैं इसकी अभी करंट मार्केट वैल्यू क्या चल रही है। अभी हाल ही में एक ऑक्शन लगा था जिसमें उन्नीस सौ सैंतालीस के One Rupee Coin की काफी ज्यादा कीमत देखी गई। अब उस सिक्के की इतनी ज्यादा क्यों कीमत देखी गई, उस सिक्के में क्या ऐसी खास चीज है जिससे उसकी इतनी ज्यादा कीमत हो गई है, तो यही इस वीडियो में आज आपको पता चलने वाला है। और अगर आपके पास 1947 के सिक्के हैं तो इस वीडियो को आपको पूरा लास्ट तक देखना चाहिए ताकि आपको अपने सिक्के की सही कीमत पता चल सके। तो ये कुछ सिक्के आप जो दे-, दोस्तों देख रहे हैं मेरे हाथ में, ये है सभी 1947 के। ये सभी वेरी गुड कंडीशन के सिक्के हैं मेरे पास। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें काफी अच्छी कंडीशन के सिक्के दिखते हुए हैं। और ये सभी सिक्के दोस्तों मेरे पास ये हैं बॉम्बे मिंट के सिक्के। ये सिक्के बनाए गए थे दो अलग-अलग मिंटों में। इसमें एक मिंट रेयर है और उसमें भी मैं आपको बताने वाला हूं कि उसकी प्राइस इतनी ज्यादा क्यों है। मैंने एक वीडियो भी बनाई थी काफी टाइम पहले उन्नीस सौ सैंतालीस के सिक्कों के ऊपर, लेकिन उस वीडियो में ये चीज कवर नहीं कर पाया था क्या इसमें उन्नीस सौ सैंतालीस के सिक्के की कौन सा सिक्का ऐसा है जिसकी प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ सकती है। अब स्क्रीन पर ये कुछ सिक्के आप देख रहे हैं उन्नीस सौ सैंतालीस के। इसमें मैंने बताया दो अलग-अलग मिनटों में सिक्के बनाए जाते हैं और इसमें भी अलग-अलग कंडीशंस के आपके पास सिक्के अवेलेबल होंगे। किसी के पास नॉर्मल कंडीशन के सिक्के भी हो सकते हैं आप में से, और आप में से ही किन्हीं लोगों के पास यूएनसी भी हो सकते हैं। तो कीमत जान लें अच्छे से, हो सकता है वो यूएनसी सिक्के की रेयर वैरायटी आपके पास हो। अब जो हाल ही में ऑक्शन लगा था उसमें दस हजार रुपये से तेरह हजार रुपये प्राइस इस सिक्के की देखी गई उन्नीस सौ सैंतालीस के One Rupee Coin की। ये सिक्के बनाए गए थे उन्नीस सौ सैंतालीस के किंग जॉर्ज सिक्स्थ के टाइम में और ये ब्रिटिश इंडिया के आखिरी सिक्के थे, क्योंकि इसके बाद भारत आजाद हुआ था और कुछ इस तरह के सिक्के देखने को फिर मिले। ये देख रहे हैं 1950 का सिक्का ये। लेकिन क्या हुआ था, ये सिक्के अगले दो तीन साल तक सर्कुलेशन में रहे भारत में, ब्रिटिश इंडिया के ही। और जो पहला सिक्का आजादी के बाद भारत में इशू हुआ था 1950 का, वो ये सिक्का है जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं। अब ये दो मिनटों में मैंने बताया, एक लाहौर मिंट में ये सिक्के बने थे और दूसरे बने थे बॉम्बे मिंट में। अब स्क्रीन पर ये सिक्के की आप प्राइस देख रहे हैं दस हजार रुपये से तेरह हजार रुपये। ये है लाहौर मिंट का सिक्का। लेकिन मैं आपको बता दूं इसमें कुछ खास चीज है। ये खास चीज क्या है, ये आप देखेंगे, ये है एक ग्रेडेड किया हुआ कॉइन, ये एक सर्टिफाइड कॉइन है जो कि एनजीसी से सर्टिफाइड एक कॉइन है। ये एनजीसी क्या है? ये है कॉइन ग्रेडेड कंपनी जो कॉइन को ग्रेड करती है और उनको कुछ नंबर देती है। यूएनसी में भी अलग अलग स्केल होते हैं M S sixty six sixty seven sixty three तो जो यूएनसी कंडीशन में जो स्केल होते हैं, उनके आधार पर इन सिक्कों की जाँच की जाती है, फिर इनको एक नंबर दिया जाता है। तो इस सिक्कों को देखेंगे आप तो इस पे देख सकते हैं पूरा ध्यान से एम एस सिक्सटी थ्री लिखा हुआ है। यानी जो यूएनसी सिक्कों का जो स्केल होता है वो 60 से लेकर 70 के आसपास ऐसा होता है और उसमें ही सिक्कों की कंडीशन आकी जाती है। तो एम एस सिक्सटी थ्री काफ़ी एक अच्छा नंबर होता है सिक्के के हिसाब से और ये एक लाहौर मिंट का सिक्का है, आप देख सकते हैं। तो इन्हीं दो कारण की वजह से, एक तो ग्रेडेड कॉइन है और लाहौर मिंट का सिक्का है, इसलिए इसकी प्राइस हाल ही के ऑक्शन में दस हज़ार रुपये से लेकर तेरह हज़ार रुपये रखी गई थी। अब आपके पास अगर नॉर्मल कॉइन है लाहौर मिंट के, जो कि ग्रेड के नहीं है और नॉर्मल कंडीशन के हैं, यूएनसी भी नहीं है, तो नॉर्मल कंडीशन के लाहौर मिंट के सिक्के आपको दे सकते हैं चार सौ रुपये से लेकर नौ सौ रुपये के बीच में, क्योंकि लाहौर मिंट के सिक्कों की मिंटेज लो थी और जो बॉम्बे मिंट के सिक्के थे वो काफ़ी ज़्यादा बनाए गए थे। मेरे पास भी देख सकते हैं बहुत सारे सिक्के हैं, ये सभी बॉम्बे मिंट के हैं। लाहौर मिंट के सिक्के मेरे पास अवेलेबल थे लेकिन वो बिक गए हैं। तो अभी फिलहाल जो मेरे पास ये सारे सिक्के आप देख रहे हैं ये है बॉम्बे मिंट के सिक्के। अगर इनकी कीमत की बात करें तो ये अच्छी कंडीशन में अभी आपको सौ रुपये से लेकर दो सौ रुपये के बीच में कीमत दे सकते हैं। अब काफ़ी लोग जो क्या कर रहे हैं, मेरे पास मैसेज करते हैं इंस्टाग्राम पर और यूट्यूब पर। जो मैंने एक वीडियो बनाई थी कॉइन ग्रेडिंग के ऊपर, उसके लिए मुझे मैसेज करते हैं। तो सबसे पहले आप ये समझ लें क्या नॉर्मल कॉइन की ग्रेडिंग आप ना कराएँ, क्योंकि उसका चार्ज ज़्यादा होता है। हो सकता है आपके सिक्के की इतनी वैल्यू ना हो और कॉइन ग्रेडिंग के चार्ज आपको ज़्यादा देने पड़ जाए। जैसे कुछ सिक्के मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये सिक्के आप देख रहे हैं सभी ये जेम यूएनसी कंडीशन के सिक्के हैं। ये सभी ब्रिटिश इंडिया के सिक्के हैं और ये जेम यूएनसी कंडीशन के सिक्के आप देख रहे हैं ये। तो कॉइन ग्रेडिंग तो मैं इनकी भी करा सकता हूँ, ये सिक्के आप देख रहे हैं ये, लेकिन इन सिक्कों की इतनी वैल्यू नहीं है जितना ग्रेडिंग का चार्ज लग जाएगा, तो इसकी कीमत बढ़ जाएगी और फिर मुझे होल्ड कर कर रखने पड़ेंगे अपने पास काफ़ी लंबे टाइम तक, क्योंकि जब कोई कलेक्टर ग्रेड किया हुआ सिक्का मांगेगा मुझसे तभी ये सिक्के उस समय निकल पाएंगे। तो पहले कॉइन की कीमत देखें आप, क्या कॉइन की वैल्यू उतनी है, क्या ग्रेडिंग कराने लायक है या नहीं है। अब इन सिक्कों की वैल्यू तो अभी चल रही है पचास रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये के बीच में, लेकिन अब मैं इनकी ग्रेडिंग करा लूँ तो ग्रेडिंग का चार्ज होता है जो कि सिक्के की कॉस्ट से काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। अब ये कुछ स्क्रीन पर ये सिक्के देख रहे हैं आप, ये मेरे पास अवेलेबल थे, ये ग्रेडेड कॉइन है। इसमें क्वीन विक्टोरिया क्वार्टर आना है और किंग जॉर्ज के क्वार्टर आना है, जिनकी कीमत अलग अलग है इनकी तीनों की, दो हज़ार, तीन हज़ार, पच्चीस सौ रुपये इस तरह की कीमत है। तो ये ग्रेड किए हुए सिक्के हैं। काफ़ी लोग अपने पास ग्रेड किए हुए सिक्के रखना चाहते हैं, लेकिन एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहता हूँ, क्या आप कॉइन अगर आपका रेयर है ये यूएनसी कंडीशन का सिक्का है, तभी उसकी ग्रेडिंग कराए, तभी वो जाकर आपको अच्छी वैल्यू दे सकता है। अब काफ़ी लोग मुझे देखने को मिले इंस्टाग्राम पर, जो क्या कर रहे हैं वो अपने जो पुराने सिक्के हैं उनको साफ़ करके मेरे पास इमेज भेज देते हैं। काफ़ी लोग मेरे पास इंस्टाग्राम पर फ़ोटो भेजते हैं अपने सिक्कों की वैल्यू जानने के लिए। अब सिक्का थोड़ा गंदा होने की वजह से साफ़ नहीं दिख पाता है तो मैं नहीं बता पाता हूँ कि वो किस पीरियड का सिक्का है, किस डायनेस्टी का है और उसकी सही वैल्यू अभी क्या चल रही है, क्योंकि सिक्का काफ़ी ज़्यादा गंदा होता है। तो काफ़ी लोग क्या करते हैं, दोबारा उस सिक्कों को घिसकर उसको साफ़ कर कर ब्रश से या पाउडर से या डिटर्जेंट से पता नहीं किससे साफ़ कर कर दोबारा तो दोबारा वो सिक्का और ज़्यादा उनका ख़राब दिखने लगता है। तो आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप अपने सिक्कों को इस तरह लापरवाही से साफ़ ना करें। हो सकता है वो कोई रेयर वैरायटी का सिक्का हो। कुछ एंशिएंट कॉइन होते हैं जो कि साफ़ करने से ख़राब होने की कगार पर बिल्कुल आ जाते हैं। कुछ एग्जाम्पल के लिए मैं एंशिएंट कॉइन आपको दिखा देता हूँ। तो अगर आप इनको साफ़ करेंगे तो ये ख़राब होने का इनका पूरा खतरा होता है। ये देख सकते हैं कुछ एंशिएंट कॉइन मेरे पास अवेलेबल है ये। तो अगर इनको आप ब्रश से घिसकर साफ़ करेंगे तो जो भी इन पर थोड़ा बहुत अभी मेंशन है, जो भी लिखा हुआ है, वो सब भी ख़राब हो जाएगा और इस सिक्के की वैल्यू और ख़त्म हो जाएगी। तो एंशिएंट कॉइन है या कोई मुगल पीरियड का या सल्तनत का कोई ऐसा दिखता हुआ सिक्का है तो उसको साफ़ करने की कोशिश ना करें, उसको ऐसा ही रहने दे एज इट इज़ जैसा है वो। किसी को उसकी ज़रूरत होगी, क्योंकि अगर सिक्कों को साफ़ कर देंगे तो उसकी वैल्यू खत्म हो जाती है। एंशिएंट कॉइन की बात कर रहा हूँ। कोई नॉर्मल कॉइन है, क्वार्टर आना, हाफ आना, इस तरह के सिक्कों को एक बार को आप रिस्क ले सकते हैं साफ करने का, लेकिन ऐसे सिक्कों को साफ करने की गलती ना करें। तो ये जो छोटी सी मैंने जानकारी दी है आपको लास्ट में, ये उन लोगों के लिए जो इंस्टाग्राम पर फोटो भेज देते हैं मेरे पे सिक्कों को साफ कर कर, तो ये चीज़ समझने वाली है। तो अब आप समझ गए होंगे कि लाहौर मिंट का सिक्का एक रुपये का जो कि सर्टिफाइड है एनजीसी से, वो आपको दे सकता है यूएनसी कंडीशन में दस हजार रुपये लेकर तेरह हजार रुपये तक। तो ये वैल्यू ऑक्शन में रखी गई थी। जरूरी नहीं कि आपका सिक्का भी इतनी कीमत में बिक जाए, ये नीड करता है कलेक्टर्स के ऊपर, क्योंकि ऑक्शन में या एग्जीबिशन में वही लोग जाते हैं जिनको सिक्कों की जानकारी लेना होता है या कॉइन्स अपने कलेक्शन के लिए खरीदने होते हैं या सिक्के अपने कलेक्शन के लिए नोट खरीदने होते हैं। और नीड के ऊपर भी डिपेंड करता है। मान लीजिए अगर किसी कलेक्टर को नीड है किसी सिक्के की तो उसकी प्राइस उसी हिसाब से ही डिसाइड होती है। मान लीजिए किसी कलेक्टर को उन्नीस सौ सैंतालीस का यूएनसी कंडीशन का ही सिक्का चाहिए तो वो उसके दस हजार रुपये क्या पाँच हजार रुपये क्या पे कर सकता है, लेकिन अगर किसी को नीड नहीं है तो वो उसके दो सौ रुपये भी पे ना करे शायद सिक्के के। तो नीड के ऊपर भी डिपेंड होता है कि कलेक्टर्स को, काफ़ी बार मेरे साथ ऐसा हुआ है, मुझे कोई सिक्का पसंद आया, मैंने खरीदा तो वो मुझे महँगा मिला, वही सिक्का बाद में मुझे एग्जीबिशन वगैरह में मैं जाता हूँ या कोइन कलेक्टर के पास जाता हूँ, वही सिक्के मुझे नॉर्मल रखे मिल जाते हैं वहाँ पर। तो अब मैं उनको क्यों खरीदूँगा, क्योंकि मेरे पास तो कलेक्शन में आ गया और मैंने महँगा खरीदा है और उनके पास वो सस्ता है। तो ऐसा काफ़ी बार हो जाता है, ये नीड के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर आपके कलेक्शन में कोई सिक्का नहीं है तो आप उसके हज़ार रुपये भी पे कर दोगे और ज़रूरत नहीं है तो आप सौ रुपये भी ना दोगे सिक्के के। तो ऐसा ही होता है। कलेक्शन एक हॉबी है, आगे जाके ये बेनिफिट देते हैं सिक्के, अगर आप काफ़ी टाइम तक इनको होल्ड करके रखते हैं। और ऑक्शन हाउस वाले जो कॉइन कलेक्टर होते हैं, जो कॉइन डीलर होते हैं, वो बाकायदा बिजनेस करते हैं इस चीज़ का, कलेक्शन भी करते हैं अपना और अच्छी वैल्यू में आप खरीदते हैं सिक्के नॉर्मल वैल्यूज़ में और अच्छी वैल्यूज़ में आगे बेचते हैं। तो आशा करता हूँ ये जानकारी, ये वीडियो आपको पसंद आई और आपको लाहौर मिंट के सिक्कों की सही कीमत पता चली हो 1947। तो जिन भी सब्सक्राइबर, जिन लोगों के पास 1947 के सिक्के हैं, वो अच्छे से चेक कर ले अपने सिक्कों को। अगर यहाँ पर डायमंड मिंट मार्क है तो वो है बॉम्बे मिंट का, और अगर 1947 के नीचे कोई मिंट मार्क नहीं है तो वो है लाहौर मिंट का। तो उसको पचास सौ रुपये या दो सौ रुपये कीमत में ना बेचे, लाहौर मिंट के सिक्के महंगे होते हैं। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई हो, लाइक शेयर करना ना भूलें। और अगर आप चाहते हैं क्या आपके सिक्कों का टॉपिक कवर हो या आप किसी सिक्के के बारे में मुझसे कुछ जानना चाहते हैं तो हैशटैग iconic India लगाकर वीडियो के नीचे कमेंट कर दें। और आने वाली video Q and A video होगी, तो आपके जो भी सवाल है इस वीडियो के नीचे कमेंट कर कर हैशटैग iconic India लगाकर आप मुझसे पूछ सकते हैं। आने वाली video Q and A video जिसमें आपके सभी के सवालों के जवाब मैं दूंगा और आपके सभी के कमेंट पिक किए जाएंगे। आज की इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।